इंटीग्रेटेड फार्मिंग सीरीज यानी समन्वित कृषि प्रणाली पर हमारे खास सीरीज के चौथे पार्ट में आपका स्वागत है। सबसे पहले एक क्विक रिकॉल। पहले पार्ट में आपने जाना कि समन्वित कृषि प्रणाली है क्या। दूसरे में आपने जाना कि इस प्रणाली में मछली पालन और बत्तख पालन कैसे कर सकते हैं। तीसरे पार्ट में तिलहन और अब इस पार्ट में आप दलहन के बारे में जानेंगे।
अब हम आ गए हैं कि जो मुख्य दलहनी फसल है अरहर, उसके खेत में। डॉक्टर साहब बताएंगे इसमें कितना सीड लगा है और कितना प्रॉफिट होगा?
इसमें क्योंकि मैं किसान भाइयों को बताना चाहूँगा, तिलहन के बाद मुख्य रूप से हम खरीफ में जो है दलहन के फसल के रूप में अरहर की फसल लेते हैं और प्रजाति हमारे यहाँ संस्थान से निकाली गई है पूसा अरहर नौ सौ इक्यानवे, नौ सौ बानवे। ये एक सौ चालीस से पैंतालीस दिन लेती है, लेकिन एक ये प्रजाति पूसा नौ सौ बानवे है अरहर की, और दूसरी एक प्रजाति हमारी पूसा अरहर सोलह है जो 120 से 25 दिन में तैयार हो जाती है और उसकी औसत जो उत्पादकता है 2.2 यानी 22 कुंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से है।
ये कौन सी प्रजाति है?
और जैसा कि बीज दर की बात आपने किया, इसमें करीब तीन किलोग्राम बीज जो है हमारा लगा है और टोटल जो क्षेत्रफल है 700 मीटर स्क्वायर एरिया है।
और प्रॉफिट की बात करें तो कितना प्रॉफिट हो जाएगा? कितना?
प्रॉफिट आप इसका देखेंगे, इससे करीब करीब हमको दो से ढाई कुंटल जो है हमको दाना मिल जाएगा अरहर के रूप में। और दाल की कीमत जैसा कि आप देखे होंगे मार्केट में अरहर का जो दाल है बहुत ही महंगा है, तो उसके कंपैरिजन में आप देखेंगे तो आपको कम से कम डेढ़ सौ से लेकर दो सौ रुपया अच्छी दाल जो है आपको मिलती है। और इससे हमको औसत उत्पादन जैसे कि मैंने आपको पहले बताया दो से लेकर ढाई कुंटल हम इतने क्षेत्रफल से जो है उत्पादन लेते हैं।
डॉक्टर साहब ये कब इसकी सोइंग हुई थी और कब हार्वेस्टिंग होगी, इसके बारे में थोड़ा जानकारी दीजिए।
इसकी बुआई जो इसकी बुआई मैं किसान भाइयों को बताना चाहता हूं कि मई के अंतिम सप्ताह से लेकर जून तक हमारे किसान भाई अरहर की बुआई कर दें, जिससे कि अगली फसल इसके बाद उनको लेनी है तो वो समय से ले सकें, वो सबसे उत्तम रहता है।
हार्वेस्टिंग दिसंबर में करेंगे?
ये दिसंबर के मिड में इसकी जो है कटाई हो जाएगी और इसके बाद हम पछेती गेहूं की बुआई आसानी से ले सकते हैं।
और मिट्टी के लिए इसका क्या फ़ायदा होता है अरहर का, किसान भाइयों को इसकी भी जानकारी थोड़ी दीजिए।
मैं किसान भाइयों को बताना चाहूँगा क्योंकि दलहनी फसल है तो जो वातावरण में जो हमारा नत्रजन है वो करीब अठहत्तर उनासी परसेंट, तो उसको क्या करता है कि ज़मीन के अंदर फिक्सेशन करता है और उसमें दूसरी अगली जो हम फसल लेते हैं तो किसान भाई उसमें कम से कम जो है 20 से 25 किलो जो है नत्रजन की बचत हमारे किसान भाई कर सकते हैं। 20 से 25 किलो का मतलब करीब 45 से 50 किलो यूरिया की बचत, यानी एक बैग यूरिया की कॉस्ट आप देखेंगे 300 से लेकर साढ़े तीन सौ रुपया है, तो हमारे किसान भाई कम से कम एक बैग यूरिया की बचत दलहनी फसल के थ्रू कर सकते हैं।
धन्यवाद डॉक्टर साहब।
इस सीरीज के अगले पार्ट में आप जानेंगे सब्जी की खेती के बारे में। तब तक के लिए बने रहिए kisan tak के साथ।